Hello everyone hello everyone welcome to my channel. तो आज हम लेकर के आए हैं क्लास इलेवन के ज्योग्राफी को सीबीएसई क्लास इलेवन ज्योग्राफी को एनसीईआरटी से महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर के आए हैं, जिसमें आज का चैप्टर है पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास। तो पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास से महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर के आए हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, एक अंक का पहला देख लेते हैं। एक नंबर वाले जो क्वेश्चन बनते हैं वो एग्जाम में, उसको पहले देखते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित किस सिद्धांत का प्रतिपादन इमैनुअल कांट ने किया था? तो इमैनुअल कांट ने जो सिद्धांत का प्रतिपादन किया था वह सिद्धांत था निहारिका परिकल्पना। निहारिका परिकल्पना ने इमैनुअल कांट ने सिद्धांत का, निहारिका परिकल्पना सिद्धांत का इमैनुअल कांट ने प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित बिग बैंग सिद्धांत के पक्ष में एडविन हबल ने क्या प्रमाण दिया था? तो एडविन हबल ने प्रमाण दिया था कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है, आकाश गंगाएं एक दूसरे से दूर हो रही है, यह प्रक्रिया आज भी जारी है। एडविन हबल ने प्रमाण दिया था कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है। एडविन हबल द्वारा बिग बैंग सिद्धांत दिया गया था, उसमें ए, उनका पक्ष था, एडविन हबल का पक्ष था कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है, आकाश गंगा एक दूसरे से दूर हो रही है और यह प्रक्रिया आज भी जारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निहारिका किसे कहते हैं? तो निहारिका या नेबुला से तात्पर्य होता है गैस एवं धूल तथा अन्य पदार्थों के घूमते हुए बादल से निहारिका का तात्पर्य। निहारिका क्या होता है? निहारिका या नेबुला का मतलब होता है कि गैस, धूल और उसमें अन्य पदार्थ मिले हुए रहते हैं और वह हमेशा तैरते रहते हैं बादल के रूप में, तो उसी को निहारिका कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधी स्थिर अवस्था संकल्पना किसने प्रस्तुत की है? तो हायल नामक विद्वान ने ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधी स्थिर अवस्था संकल्पना को प्रस्तुत की है हायल नामक विद्वान ने। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए। यहाँ पर सभी क्लास के विषयों को एनसीईआरटी बुक को पढ़ाया गया है, सारे क्वेश्चन आंसर कराया गया है सारे सब्जेक्ट से, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस से, और क्लास इलेवन का पॉलिटिकल साइंस को मैंने सारे चैप्टर को उसका नोट्स और क्वेश्चन आंसर भी अपलोड किया है, तो आप जाकर को वहाँ देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लेलिस्ट में जाकर के, सॉरी प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षुद्र ग्रह किसे कहते हैं? सौर मंडल में बाह्य ग्रहों एवं पार्थिव ग्रहों के बीच में लाखों छोटे पिंडों की एक पट्टी होती है, उसे क्षुद्र ग्रह कहा कहा जाता है। सौर मंडल में इंटरनल ग्रह और एक्सटर्नल ग्रह जो होता है, आंतरिक ग्रह और बाहरी ग्रह, तो आंतरिक ग्रह और बाहरी ग्रह, बाह्य ग्रह और पार्थिव ग्रह, पार्थिव ग्रह को इंटरनल ग्रह कहते हैं, आंतरिक ग्रह कहा जाता है। तो बाह्य ग्रह और पार्थिव ग्रह यानी बाह्य बाह्य ग्रह और आंतरिक ग्रह के बीच में लाखों छोटे छोटे पिंड होते हैं और ये जो पिंड है एक पट्टी है, तो एक पट्टी के जैसा है इस प्रकार से, इस तरह से इंटरनल ग्रह होता है, इधर आंतरिक ग्रह और इधर एक्सटर्नल ग्रह हो जाता है, बाह्य ग्रह। तो बुध, शुक्र, पृथ्वी इंटरनल ग्रह हो गया और बृहस्पति, शनि अरुण, वरुण एक्सटर्नल ग्रह जिसको बोलते हैं, बाह्य ग्रह। तो और ये जो बीच का जो पट्टी है, इसी को इसी को क्षुद्र कहते हैं, क्षुद्र ग्रह कहा जाता है, पट्टी के रूप में रहता है, इसी को क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोवियन ग्रहों का, जोवियन ग्रहों पर हाइड्रोजन व हीलियम गैसों के बने रहने का प्रमुख कारण क्या है? तो जोवियन ग्रह और जोवियन ग्रह सौर वायु से बहुत दूर थे, अतः सौर वायु जोवियन ग्रहों से हाइड्रोजन व हीलियम गैसों को हटा नहीं पाई है। हाइड्रोजन और हीलियम गैस जोवियन ग्रह जो है सौर ऊर्जा के प्रभाव से बहुत दूर थे और यह सौर वायु जोवियन ग्रहों से हाइड्रोजन व हीलियम गैसों को हटा नहीं पाई, जिसके चलते जोवियन ग्रह पर हाइड्रोजन व हीलियम गैसों के बने रहने का यही कारण था कि जोवियन ग्रह जो है सौर वायु के प्रभाव से बहुत दूर थे और सौर वायु जोवियन ग्रहों से हाइड्रोजन व हीलियम गैसों को नहीं हटा पाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी के निर्माण प्रक्रिया के प्रारंभिक वर्षों में इस पर किन गैसों की प्रधानता थी? तो हाइड्रोजन और हीलियम गैसों की प्रधानता थी। हाइड्रोजन और हीलियम के रहने के हाइड्रोजन और हीलियम के कारण, गैस के कारण ही पृथ्वी शुरू शुरू में बहुत ही गर्म थी और कई वर्षों लग गए इसको ठंडे होने में। और उस समय जीवन का विकास नहीं था क्योंकि बहुत ही हॉट था, गर्म था। और सबसे पहले पृथ्वी पर एक कोशिकीय जीव का विकास हुआ, उसके बाद फिर एक धीरे धीरे मानव की उत्पत्ति हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिकों के अनुसार पृथ्वी की आयु कितनी है? तो वैज्ञानिकों के अनुसार पृथ्वी की आयु है 4.6 अरब वर्ष, 4.6 अरब वर्ष पृथ्वी की आयु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर जीवन के विकास का प्रारंभ आज से कितने वर्ष पहले हुआ है? तो, तो लगभग पृथ्वी पर जीवन का विकास लगभग आज से 380 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ है। पहले एक कोशिकीय जीव का उत्पत्ति हुआ था 380 वर्ष पूर्व, 380 करोड़ वर्ष पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर जॉर्ज डार्विन ने चंद्रमा की उत्पत्ति से संबंधित किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो सर जॉर्ज डार्विन ने चंद्रमा से उत्पत्ति उत्पत्ति संबंधित जो सिद्धांत दिया था वह सिद्धांत है डम्बल सिद्धांत। यह सिद्धांत दिया था 1838 ईस्वी में, डम्बल सिद्धांत दिया था सर जॉर्ज डार्विन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी अवधि सबसे लंबी है? तो चारों ऑप्शन में यान युग जो है सबसे लंबी अवधि हो जाता है, महाकल्प, कल्प युग, तो यान युग जो है सबसे लंबी अवधि होता है यान युग का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, यान युग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रारंभिक काल में पृथ्वी के धरातल का स्वरूप कैसा था? प्रारंभिक काल में तो आरंभ में पृथ्वी के धरातल का स्वरूप था, पृथ्वी चट्टानी थी, गर्म और वीरान थी, क्योंकि हीलियम और हाइड्रोजन गैस की प्रधानता थी, हीलियम और हाइड्रोजन गैस ही बहुत ज़्यादा मात्रा में थी, जिसका वायुमंडल विरल था, जो हाइड्रोजन व हीलियम से बना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चतुर्थक कल्प के दो युगों का नाम बताइए। तो दो युग, पहला है अत्यंत नूतन युग और दूसरा है अभिनव युग। यह चतुर्थक कल्प के दो युग का नाम है, अत्यंत नूतन युग और अभिनव युग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाहरी ग्रहों को नाम बताइए। बाहरी ग्रह है बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। तो बाहरी ग्रह है एक्सटर्नल ग्रह जिसको कहा जाता है, बृहस्पति, शनि, नेपच्यून और यूरेनस और नेपच्यून। बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, नेपच्यून, यूरेनस को अरुण और नेपच्यून को वरुण भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे सौर मंडल में सबसे अधिक घनत्व वाला ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी ग्रह सबसे अधिक घनत्व वाला ग्रह है हमारे सौर मंडल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के अलावा और किस ग्रह पर जीवन की संभावना व्यक्त की जा रही है? तो मंगल ग्रह पर तथा बृहस्पति ग्रह के उपग्रह यूरोपा पर। पृथ्वी के अलावा और जीवन की संभावना व्यक्त की जा रही है वो है मंगल ग्रह और उसके बाद बृहस्पति ग्रह के उपग्रह है यूरोपा, उस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक कितने समय में पहुँचता है? तो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर eight point three one one minute में पहुँचता है, यानी लगभग हम लोग इस तरह से समझे मिनट में तो आठ मिनट बीस सेकेंड लग जाता है, आठ मिनट बीस सेकेंड पृथ्वी पर सनलाइट पहुँचने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक ग्रहों का पार्थिव ग्रह क्यों कहा जाता है? पार्थिव ग्रह आंतरिक ग्रहों को इसलिए कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी की तरह चट्टानों से निर्मित है, इसलिए इसे पार्थिव ग्रह कहा जाता है। आंतरिक ग्रह पृथ्वी की तरह चट्टानों से निर्मित है, इसीलिए इसको पार्थिव ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खगोलीय पिंड किसे कहा जाता है? खगोलीय पिंड किसको कहते हैं? तो ग्रह, उपग्रह, सूर्य आदि ठोस, द्रव अथवा गैसीय पदार्थों से बने पिंडों को खगोलीय पिंड कहते हैं। खगोलीय पिंड किसको कहते हैं? ग्रह, उपग्रह, सूर्य आदि ठोस, द्रव अथवा गैसीय पदार्थ से जितने भी पिंड होते हैं, पिंडों को खगोलीय पिंड कहा जाता है। तो अब है तीन अंक वाले प्रश्न को हम लेकर के आए हैं इसी चैप्टर से, इसी चैप्टर से तीन अंक वाले, पहले एक अंक वाले प्रश्न को हमने किया, दो अंक वाले फिर किए, फिर तीन अंक वाले प्रश्न को देखेंगे। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार ब्रह्मांड के विकास की तीन अवस्थाओं का वर्णन कीजिए। तो बिग बैंग के सिद्धांत के अनुसार ब्रह्मांड के तीन अवस्था है, वह है, पहला है आज ब्रह्मांड जिन पदार्थों से बना है वह समस्त पदार्थ एकांकी परमाणु के रूप में स्थित था, जिसका आयतन अत्यधिक सूक्ष्म एवं घनत्व बहुत ही अधिक था। और दूसरा है कि परमाणु में अत्यधिक ऊर्जा संचित हो जाने के कारण इसमें विस्फोटक विस्फोट हुआ एवं विस्फोट के एक सेकेंड के अंदर ही ब्रह्मांड का विस्तार हुआ। तीसरा है कि बिग बैंग से तीन लाख वर्षों के दौरान तापमान 4500 डिग्री केल्विन तक कम हो गया एवं परमाणवीय पदार्थों का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रहों के निर्माण के विभिन्न अवस्थाएँ कौन सी है, इसको स्पष्ट कीजिए। तो विभिन्न अवस्था में पहला अवस्था है कि गैस के गुथित झुंड तारों के रूप में थे। गैस गुथित झुंड तारों के रूप में थे। इन गुथित झुंडों में गुरुत्वाकर्षण बल से क्रोड का निर्माण हुआ और इस क्रोड के चारों तरफ़ गैस व धूलकण की घूमती हुई तस्तरी विकसित हुई। और दूसरा है कि दूसरी अवस्था में क्रोड के चारों तरफ़ का पदार्थ छोटे गोलकों के रूप में विकसित हुआ और ये छोटे गोलक पारस्परिक आकर्षण के कारण ग्रह, ग्रहाणुओं से में बदल गया, ग्रहाणुओं में बदल गया या। और तीसरा है कि अपने अनेक छोटे ग्रहाणु मिलकर बड़े होते गए एवं ग्रहों के रूप में बदल गए। छोटे छोटे जितने भी ग्रहाणु थे वे आपस में जुड़ते गए और बड़े ग्रह के रूप में बदल गए। तो ये थे ग्रहों के निर्माण, इस प्रकार से ग्रह का निर्माण हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पार्थिव ग्रह एवं बाह्य ग्रहों के अंतर के मुख्य कारण क्या है? तो पार्थिव ग्रह यानी आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह के अंतर में क्या अंतर था, क्या अंतर है? तो पार्थिव ग्रह जनक तारे के समीप थे, अतः अधिक तापमान के कारण वहां गैसें संघनित हो गई। और दूसरा पॉइंट है कि सौर वायु के प्रभाव से पार्थिव ग्रहों के गैस व धूलकण उड़ उड़ गए, किंतु जोवियन ग्रहों की गैसों को सौर पवन नहीं हटा पाई। पार्थिव ग्रह छोटे थे एवं इनमें गुरुत्वाकर्षण शक्ति कम थी, अतः इन पर सौर पवनों के प्रभाव से गैसें रुकी नहीं, जबकि जोवियन ग्रह यानी जो बाहरी ग्रह है, तो जोवियन ग्रह या फिर बाहरी ग्रह भारी थे तथा दूर होने के कारण सौर पवनों के प्रभाव से बचे रहे, अतः उन पर गैसें रुकी नहीं। यही दोनों में डिफरेंस था, पार्थिव ग्रह यानी भीतरी ग्रह और बाहरी ग्रह में। तो भीतरी ग्रह जनक तारे के समीप थे और जिसके चलते अधिक तापमान के कारण वहाँ गैसें संघनित हो गई। और दूसरा डिफरेंस है कि सौर वायु के प्रभाव से पार्थिव ग्रहों के गैस व धूलकण उड़ गए, किंतु जोवियन ग्रह जो है, बाहरी ग्रह जो है, जोवियन ग्रहों की गैसों को गैसों को सौर पवन नहीं हटा पाई। और तीसरा है कि पार्थिव ग्रह छोटे थे एवं इनमें गुरुत्वाकर्षण शक्ति कम थी, अतः इन पर सौर पवनों के प्रभाव से गैसें रुकी नहीं, जबकि जोवियन ग्रह भारी थे तथा दूर होने के कारण सौर पवनों के प्रभाव से बचे रहे, अतः उन पर गैसें रुकी रही। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रमा की उत्पत्ति से संबंधित the big संप्लेट सिद्धांत क्या है? तो इस सिद्धांत के अंतर्गत यह माना जाता है कि पृथ्वी के बनने के कुछ समय बाद ही मंगल ग्रह से तीन गुना बड़े आकार का एक पिंड पृथ्वी से टकराया और इस टकराव से पृथ्वी का एक हिस्सा टूटकर अंतरिक्ष में बिखर गया। यही पदार्थ चंद्रमा के रूप में पृथ्वी का चक्कर लगाने लगा। तो चंद्रमा की उत्पत्ति से संबंधित द बिग संप्लेट सिद्धांत है, वो ये है कि कि पृथ्वी के बनने के कुछ बाद ही मंगल ग्रह से तीन गुना बड़े आकार का एक पिंड पृथ्वी से टकराया और इस टकराव से पृथ्वी का एक हिस्सा टूटकर अंतरिक्ष में बिखर गया और यही पदार्थ चंद्रमा के रूप में पृथ्वी का चक्कर लगाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थल मंडल के विकास में विभेदन प्रक्रिया का क्या योगदान है? तो इसका आंसर हो जाएगा कि हल्के और भारी घनत्व वाले पदार्थ के पृथक होने की प्रक्रिया को विभेदन कहा जाता है। विभेदन किसको कहा जाता है? हल्के और भारी पदार्थ को जो पृथक करते हैं, पृथक होने वाली जो प्रक्रिया है उसको विभेदन कहा जाता है। पृथ्वी की उत्पत्ति के दौरान अत्यधिक ताप के कारण पृथ्वी के पदार्थ द्रव अवस्था में हो गए, जिसके फलस्वरूप हल्के एवं भारी घनत्व का एक मिश्रण तैयार हो गया। घनत्व के अंतर के कारण भारी पदार्थों पृथ्वी के केंद्र में चले गए एवं हल्के पदार्थ पृथ्वी की सतह या ऊपरी भाग की तरफ आ गए। समय के साथ ये पदार्थ ठंडे हुए और ठोस रूप में भूपर्पटी के रूप में विकसित हुए। अब हम इस इसी चैप्टर से लेकर के आए हैं फाइव अंक वाले, फाइव नंबर वाले, पाँच अंक वाले क्वेश्चन को। तो इसमें आज पाँच अंक वाले क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर वायुमंडल का विकास कैसे हुआ। पृथ्वी पर वायुमंडल के विकास की तीन अवस्थाएँ हैं। क्योंकि एक अंक और तीन अंक और पाँच अंक वाले प्रश्न क्वेश्चन में बनते हैं, इसलिए हम तीनों अंकों वाले क्वेश्चन को लेकर के आए हैं। पहली अवस्था में सौर पवन के कारण हाइड्रोजन व हीलियम पृथ्वी से दूर हो गई और दूसरी है कि दूसरी अवस्था में पृथ्वी के ठंडा होने व विभेदन के दौरान पृथ्वी के अंदर से बहुत सी गैसें व जलवाष्प बाहर निकले, जिससे जलवाष्प, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन व अमोनिया अधिक मात्रा में निकली, किंतु स्वतंत्र ऑक्सीजन बहुत कम थी। और तीसरी अवस्था में पृथ्वी पर लगभग ज्वालामुखी विस्फोटक हो रहे थे, जिसके कारण बाष्प एवं गैसें बढ़ रही थी और यह जल वाष्प संघनित होकर वर्षा के रूप में परिवर्तित हुई, जिससे पृथ्वी पर महासागर बने व उससे जीवन विकसित हुआ। और जीवन विकसित होने के पश्चात संश्लेषण की प्रक्रिया तीव्र हुई एवं पृथ्वी के वायुमंडल में ऑक्सीजन की अधिकता हुई। पृथ्वी पर वायुमंडल का विकास इसी प्रकार से हुआ। तो पृथ्वी पर वायुमंडल का विकास का तीन अवस्थाएँ हुआ। पहला अवस्था में सौर पवन के कारण हाइड्रोजन व हीलियम पृथ्वी से दूर हो गई और दूसरी अवस्था में पृथ्वी के ठंडा होने व विभेदन के दौरान पृथ्वी के अंदर से बहुत सारे गैसें जलवाष्प बाहर निकले, जिससे जलवाष्प nitrogen, carbon dioxide, methane, ammonia अधिक मात्रा में निकली और स्वतंत्र ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम, कमी थी, ऑक्सीजन की कमी थी। और तीसरी अवस्था में यह हुआ कि लगातार ज्वालामुखी विस्फोटक हो रहे थे, जिसके कारण बस, बाष्प एवं गैस बढ़ रही थी और यह जलवाष्प संघनित होकर वर्षा के रूप में परिवर्तित हुई, जिससे पृथ्वी पर महासागर बने, सागर बने और उसमें जीवन विकसित हुआ। और जीवन सबसे पहले जलीय जीव का विकास हुआ था। तो जब सागर और महासागर बने तो जीवन विकसित हुआ और जीवन विकसित होने के पश्चात संश्लेषण की प्रक्रिया तीव्र हुई और पृथ्वी के वायुमंडल में ऑक्सीजन की अधिकता आई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित प्रारंभिक संकल्पनाओं का स्पष्ट कीजिए। तो पृथ्वी से, पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित जो संकल्पनाएँ हैं उसमें पहला है निहारिका संकल्प परिसंकल्पना। तो इस परिसंकल परिसं, परिसंकल्पना के जनक है इमैनुअल कांट इमैनुअल कांट थे और इनके अनुसार गैस एवं अन्य पदार्थों के घूमते हुए बादल से ग्रहों की उत्पत्ति हुई, ये इमैनुअल कांट का सिद्धांत था। दूसरा सिद्धांत लाप्लेस ने इस परिकल्पना में सुधार करते हुए कहा कि घूमती हुई नेबुला के कोणीय संवेग बढ़ जाने से नेबुल संकुचित हो गई और उसका बाहरी भाग छल्लों के रूप में बाहर निकला, जो बाद में ग्रहों में परिवर्तित हो गया। यह लाप्लेस का सिद्धांत के अनुसार यह परिकल्पना है। और तीसरा चेम्बरलेन एवं मोल्टन के अनुसार कि सूरज के पास से एक अन्य तारा तीव्र गति से गुजरा, जिसके गुरुत्वीय गुरुत्वीय बल के कारण सूरज की सतह से सिगार के आकार का एक टुकड़ा अलग हो गया। कालांतर में उसी टुकड़े से ग्रहों का निर्माण हुआ। तो ये थी पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित संकल्पना। तो तीनों चार, तीन परिसंकलन, परिसंकल्पना थी। निहारिका परिसंकल्पना जो इमैनुअल कांट ने, ने दिए थे, लाप्लेस का सिद्धांत और चेम्बरलेन व मोल्टन के सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रहों के निर्माण की प्रमुख अवस्थाएँ क्या है? तो वैज्ञानिकों द्वारा ग्रहों के निर्माण की तीन अवस्थाएँ मानी गई है। पहला है कि ग्रहों का निर्माण तारों से हुआ है। गुरुत्वाकर्षण बल के परिणाम स्वरूप आरंभ में क्रोड का निर्माण हुआ, जिसके चारों ओर गैस और धूल कणों की चक्कर लगाते हुए एक तस्तरी विकसित हो गई। और दूसरी अवस्था में गैसीय बादल के संघनन के कारण क्रोड के आसपास का पदार्थ छोटे गोलाकार पिंडों के रूप में विकसित हो गया, जिन्हें ग्रहाणु कहा गया। बाद में बढ़ते गुरुत्वाकर्षण के कारण एक ग्रहाणु आपस में जुड़कर बड़े पिंडों का रूप धारण कर गए। यह ग्रह निर्माण की तीसरी और अंतिम अवस्था मानी जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित आरंभिक सिद्धांत कैसे थे, बताइए। तो पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित आरंभिक सिद्धांत अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में सामने आने शुरू हुए, किंतु सभी विचार परिकल्पनाएँ की श्रेणी में आते हैं, सिद्धांत की श्रेणी में नहीं। तो इस प्रकार से वैज्ञानिक का नाम और संकल्पनाएँ जो है और वर्ष। तो देखिए वैज्ञानिक का नाम एनुअल कांट और जो परिसल परिसंकल्पनाएँ हैं वह है लाप्लस की और निहारिका परिकल्पना एनुअल कांट के द्वारा दिया गया था 1796 में। चेम्बरलिन और मोल्टन का सिद्धांत जो था ग्रहाणु परिकल्पना द्वितारिक विचारधारा जिसको कहा जाता है उन्नीस सौ ईस्वी में सिद्धांत को दिया गया था। ऑटो सीमेंट व कार्ल वाइजास्कर संशोधित निहारिका परिकल्पना जो है इसको उन्नीस सौ पचास ईस्वी में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के भूवैज्ञानिक कालक्रम को किस प्रकार विभाजित किया गया है समझाइए। तो पृथ्वी के भूवैज्ञानिक कालक्रम को बृहद, मध्यम व लघु स्तरों में विभाजित किया गया है, जो कि इस प्रकार है। पहला है यान, दूसरा महाकल्प, तीसरा कल्प और चौथा युग है। तो यान सबसे बड़ी युग है, यान सबसे बड़ी युग है और सबसे छोटी यान सबसे बड़ी और युग सबसे छोटी अवधि है। यान सबसे बड़ी और युग सबसे छोटी। पृथ्वी की उत्पत्ति से अब तक पृथ्वी के भूवैज्ञानिक इतिहास को चार यान में विभक्त किया गया है। वर्तमान यान फेनो फेनोरोजाइक यान कहलाता है। वर्तमान में जो यान है, वर्तमान में यान फेनो जो फेनेरोजाइक यान कहलाता है। और इस यान को तीन महाकल्पों में बांटा गया है, पूरा जीवी महाकल्प, मध्यजीवी महाकल्प और नवजीवी महाकल्प। तो उक्त महाकल्पों को कल्पों में तथा कल्पों को और छोटी अवधि जुग, जुग, जुग में विभक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तृतीय कल्प का विभाजन युगों में कीजिए तथा उनकी अवधि बताइए। तृतीय कल्प का तो तृतीय कल्प के पांच युग को विभाजित किया गया है, जो इस प्रकार से है। पहला है पुरानूतन युग और दूसरा आदिनूतन युग, तीसरा अधिनूतन और चौथा अल्पनूतन और पांचवा अतिनूतन। और पूरा नूतन युग का अवधि है 5.7 करोड़ से 6.5 करोड़ वर्ष पूर्व। और आदि नूतन युग की जो अवधि है 3.7 करोड़ से 5.7 करोड़ वर्ष पूर्व। अधिनूतन की अवधि है, अधिनूतन युग की जो अवधि है 2.4 लाख से 2.4 करोड़ वर्ष पूर्व। अल्पनूतन युग की अवधि है 50 लाख से 2.4 करोड़ वर्ष। और अति नूतन युग की अवधि है 20 लाख से 50 लाख वर्ष पूर्व।
तो ये थे तृतीय कल्प को जो पाँच गुना में विभाजित किया गया है आ, उसको आ, उस युग को ये अवधि बताया गया है। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। ये थे पृथ्वी की उत्पत्ति में विकास से महत्वपूर्ण क्वेश्चन। Thank you.